आए अब मैं चाहता हूं कि मुशायरे का रंग थोड़ा सा बदला जाए और तन्जो मजाह की तरफ मैं आपको लिए चलना चाहता हूं जनाब मुशायरे में हर तरह की चीज़ें सुनने को मिलती हैं आएए मैं एक बात आपको बता दूँ कि अभी मैं एक शायर को पेश करने जा रहा हूं जो तन्जो मजाह की शायरी करते हैं एक बात मैं बता देना चाहता हूं कि देखिए मजाह कैसे पैदा होता है अक्सर हमारी जिंदगी में भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं मजाह दो तरह से पैदा होता है एक तो नहायत ही नहायत ही हुश्यारी की बात की जाए तब मजाभ पैदा होता है और नहीं तो परले दर्जे की बेवकूफी की बात की जाए तब मजाभ पैदा होता है मैं थोड़ी सी आपकी जहन साजी करना चाहता हूँ अब जानते हैं कि गालिब को आम बहुत पसंद थे और उनके एक दोस्त थे जो बेलकुल ही आम पसंद नहीं करते थे एक बार का वाकिया है कि गालिब साहब आम खाकर छिलका बाहर फेके हुए थे उनके दोस्त वहीं बैठे हुए थे उन्होंने देखा कि एक गदहे वाला गदहा लेकर जा रहा है गदहा आम के छिलके को सुंगा और छोड़ कर आगे बढ़ गया गालिब के दोस्त को मौका मिला उन्होंने का आगे गालिब साहब देख रहे हैं आम ऐसी चीज है कि गदहा भी नहीं खाता गालिब ने फोरण जवाब दिया चुकर उनके दोस्त आम नहीं खाते थे कहा कि आप सही फर्मा रहे हैं गदहे आम नहीं खाते तो ये मजाभ पैदा होता है देखिए एक और मैं बात बता दूँ कि बेवकूफी में कैसे मजाभ पैदा होता है एक आदमी की शादी हुई जब बिदाई होने लगी तो उनकी सालियां उनके नजदी का कर लगी रोने लगी कहने की जी जा जी मेरी बहन को कोई तकलीफ मत दिजिएगा उसको ठीक से रखिएगा देखिएगा उसको किसी तरगी परिशानी नहों आकर लगी रोने दुला मिया भी बड़े जजबाती आदमी थे वो भी रोने लगे और उन्होंने कहा कि रोते हुए कहा कि आप लोग बेलकु फिक्र मत कीजिए आपकी बहन को मैं बेलकुल तकनिब नहीं होने दूँगा जैसे वो आपकी बहन है वैसे ही मेरी भी बहन है ये मजा पैदा होता है मजा ऐसे पैदा होता है आए मैं आपको ले चलता हूँ भोजपूरी की दुनिया की तरफ चुक्क यहां बहुत सारे भोजपूरी जानने वाले लोग भी बैटे हैं मैं बता दूँ कि भोजपूरी में बड़ी खुबियां हैं एक बार एक जगा बहाली हो रही थी और उसमें बहुत सारे लोग आ गए थे एक आजमी की बहाली करनी थी तो लोगों ने देखा बहाली करने वालोंने की बड़ी भीड है तो बाहर एक पोस्टर लगा दिया कि जो कम से कम लफ्ज बोल कर अंदर आएगा उसी की बहाली होगी तो एक हिंदी वाले भाई गए और उन्होंने कहा कि क्या मैं शिरिमान अंदर आ सकता हूँ बहाली करने वालोंने कहा बागिये बाहर जाएए जाएए आपकी जुरूत नहीं है उसके बाद एक अंग्रेजी वाला गया मैं आई कमिन सर कहा कि नहीं जाएए आपकी जुरूत नहीं है कई लोग इसी तरह से गुजरे तो एक भोजपूरी वाला भी था बिहारी था वो भी गया और कहा कि ढूक की तो उसके अब कहा कि ढूक उसके बादी हो गई यह भोजपूरी की खुबी है इसी भोजपूरी के शायर हमारे बीच जनाब खुलूस गया भी है मैं उनको इन इन मिस्रों से बुलाना चाहता हूँ के असले के हो खा ता एकरा के रोका असले के होखा तो एकरा के रोका अब भांग धतूर के दौर चलाव ला घर-घर में कोकीन पहुचाव ला भांग धतूर के दौर चलाव ला घर-घर में धतूर पहुचाव ला अब भॉई धाईलस खोंखी अब खोंखा असले के हो खो तो ये करा के रोका माइक पर खलूस गया भी भाईया अभी इम्रान भाई जंडा फा रहे ले राउर भी देख ले हमाँ देखनी आमने सब ख़ड़ा होकर के होकर इहतराम कही नी आई भाईया एक दोहा होकर हवाले से और फिर आपके हम रचना देतानी कि भाईया आज के जूब कहां कहां पहुंचल सब्तर बरस में हम कहां पहुंचनी है आई भाईया देखे ठीक है गैर के सुखदुक आपन समझी मिलजुल काटी दीन यही हमें बतलावे भाईया एक जंडा रंग तीन गैर के सुखदुक आपन समझी मिलजुल काटी दीन यही हमें बतलावे भाईया एक जंडा रंग तीन बात है यही हमें बतला है एक जंडा रंगतीन और आई भाईया देश कहां पहुंचल बाई यह तो बड़ी अच्छुमभा के बाद बटे जैसे के हमने के नकीब काहलन के सतर बरस में कहां पहुंचल हम भी बड़ी दुखिद बाने हैं हमने सब यही सोचतनी के गांधी जी के अब आई है तो कब आई है अब कॉन गांधी आई है की गांधी प chess गर फिछारे जाई बुझात तो इसने बा हमन में साइथ हो सके लावरी लोग के ना बुझाए तो ना को सके लिए लेकिन हमरा इसने बुझाता है इगड़िया पिछवारे जाई मिलजु लेके जल्दी घिंची ना तो आगे खाड़े जाई इगड़िया पिछवारे जाई इगड़िया पिछवारे जाई इगडिया पिछवारे जाई, मिलजु लेके जल्दी घिंची, ना तो आगे खाड़े जाई, इगडिया पिछवारे जाई अगल बगल में खालेबा चो ओर देखी ढालेबा क्या बात है अगल बगल में खालेबा चो ओर देखी ढालेबा आगे जाए के सकती नहीं खे नीचे बीच पहाड़े जाई इगड़िया पेच वाड़े जाई क्या बात है बाबाबा अगल बगल में खाले बाद, चोव और देखी ढाले बाद, आगे जाए के सक्ती नाइक है, नीचे बीच पहाड़े जाई, इगड़िया पीछ वाले जाई, तेल के टंकी छेदे बाद, चक्कन में सो भेदे बाद, नति इसको मार जाके मिल गई ले, अईसन ना जाने कितना मिल बड़े, तेल के टंकी छेदे बाद, चक्कन में सो भेदे बाद, ब्रेक के बल्टू खुले ले बाद, अब ना को नो आड़े जाई, इगड़िया पीछ वाड़े जाई, तेल के टंकी छेदे बाद, चकन में सो ब्रेक के बल्टू खुल ले बढ़ते अब ना कौन आ रहे जाई इगड़िया पिश्वारे जाई हाद गोड सब भीतर रखिया खोल के खिड की मत कोई जखिया हाद गोड सब भीतर रखिया खोल के खिड की मत कोई जखिया बिर्नन के छत्ता बास अगरे रोड से जंगल जाड़े जाई इगड़िया पिछवाड़े जाई इगड़िया पिछवाड़े जाई चल के वहाँ चांदी कड़बो दुख तो का सुख सब के बढ़बो चल के वहाँ चांदी कड़बो दुख तो का सुख सब के बढ़बो चल चला जोनो बाँ चल बाड़ स्वर्ग तलग बिन भाड़े जाई इक गड़िया पिछ बाड़े जाई इक गड़िया भाईया का कहीं हम ली के तो हजीब हाल बाई भाईया इस चटकल में जब से लटकल रहनी इक लटकल ना आप तो अटकल बानी भाईया हो आई स्रीकंदर भाई के कहला के मताविक ना तो हम तो बड़ी उलट फेर के आत्मी बानी जिन्दगी यह करे में कोड़ गई देखते बानी हम राखे बदली में लटकोईले बाई बदली में लटकोईले बाई गईल जवानी आईल पुढ़ापा अब का ताकत धोईले बाः अब का ताकत धोईले बाः बदली में लटकोईले बाः गईल जवानी आईल बुढ़ापा अब का ताकत धोईले बाः बदली में लटकोईले बाः हो ना होबा मन में पाप मांगत पैसा लोटे साप हो ना होबा मन में पाप मांगत पैसा लोटे साप हमके बुजाता पर्मिठन के पूरा सर्विस गोई ले बैए बदली में लटकोई ले बैए हो ना होबा मन में पाप मांगत पैसा लोटे साप हम के पुझा तब परमिट हन के पूरा सर्विस गई ले बार बदली में लटकई ले बार अजे के मिलल बाप पिला काट परमिट के हूँ जो है बार इस्पेसल जो नबा वो कर अब बदली इस्पेसल है रिटायर हो जगता है हमरा तक्षिया सामझ जावाता के घेसिया के उट टायर हो जगता है जे के मिलल बाप पिला काट परमिट के हूँ जो है बाट घोटे तुगलत बने ना होके बीच में अस अटकई ले बार क्या बात है बदली में लटकई ले बार हम तो जवानी मौ से कटनी गाहना गुडिया बेच के चटनी मिलवा बंध हर साल हो खेला थारी लोटा धोई ले बार बदली में लटकई ले बार हम तो जवानी मौ से कटनी गाहना गुडिया बेच के चटनी मिलवा बंध हर साल हो खेला थारी लोटा धोई ले बार बदली में लटकई लेबा और भालू सेर के अब भाई कैसन जंगल उजडल फैलल फैसन लाथी भाला लेके धावा मांगी खोल उसके खई लेबा बदली में लटकई लेबा